हेलो एवरीवन, तो एक नोटिस है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, Jharkhand state student union Ranchi की ओर से। नोटिस में क्या लिखा हुआ है अच्छे से पढ़ेंगे और नेगेटिव वे में नहीं लेना है, पॉजिटिव में ही लेना है और जो भी फैसला आएगा वो स्टूडेंट के हित में ही आएगा। ओके, तो ये नोटिस जारी हुआ था कब? तीस एक दो हज़ार चौबीस को शाम में ये लिखा गया। तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, सेवा में उपायुक्त महोदय, जिला रांची, झारखंड। विषय क्या है आप सभी को पता ही होगा कि JSSC CGL परीक्षा पेपर लीक के खिलाफ सीबीआई जांच, स्थगित परीक्षा एवं अन्य मांग को लेकर दिनांक इकतीस एक चौबीस दिन बुधवार को जेएसएससी कार्यालय महाघेराव हेतु सूचनार्थ आवेदन है। जो भी महाघेराव है ये शांतिपूर्ण ही होगा, शांतिपूर्वक ही होगा, इसमें कोई मतलब वो लाठीचार्ज ये वो वैसा वाला हरकत करना है नहीं, है ना। तो आगे हम लोग पढ़ते हैं, कुछ इम्पोर्टेंट न्यूज़ है तो उसको भी जान लेंगे। महाशय निवेदन निवेदन पूर्वक कहना है कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग सहायक शाखा अधिकारी, ब्लॉक आपूर्ति अधिकारी, ब्लॉक कल्याण अधिकारी, योजना सहायक, ब्लॉक पंचायत राज अधिकारी जैसे विभिन्न महत्वपूर्ण पदों के लिए उम्मीदवारों की भर्ती के लिए झारखंड सामान्य स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा जैसे सी सी जी एल परीक्षा एवं विज्ञापन संख्या ये है के लिए कुल 2017 पदों के 28 जनवरी और 4 फरवरी 2024 को परीक्षा होना सुनिश्चित किया गया था। इतना तक सबको पता है। जनवरी सॉरी 28 जनवरी के परीक्षा पूर्व ही पेपर लीक हो गया था, आंसर की घूम रहा था, एग्जाम चल रहा था झारखंड में, लेकिन आंसर की घूम रहा था बिहार पश्चिम बंगाल में। इतना आपको पता है, जिसका ठोस सबूत Jharkhand student Jharkhand state student union Ranchi के पास है, जिसके विरोध स्टूडेंट यूनियन का संपूर्ण झारखंड प्रदेश में चरणबद्ध आंदोलन जारी रखते हुए दिनांक इकतीस एक दो हज़ार चौबीस को दिन बुधवार जेएसएससी कार्यालय के समक्ष शांतिपूर्ण, है ना, शांतिपूर्ण करना है, प्रदर्शन करने का निर्णय लिया गया है। और आज पता लग जाएगा कि 4 फरवरी को एग्ज़ाम होगी या नहीं होगी। और ये तो कंफर्म है कि जो 28 तारीख को तीनों पेपर हुआ था तीनों ही रद्द किए जाएंगे, क्योंकि जो आयोग है उनके बस बस पेपर थ्री का ही जो सबूत था, जो आंसर की घूम रहा था उसका मेल गया था। पेपर वन और टू के बारे में उनको कंफर्म नहीं था, लेकिन इससे रिलेटेड भी उनको कंप्लीट जानकारी दी गई थी। उन्होंने कहा कि ये पेपर को रद्द किया जाएगा। और अतः आपसे सादर अनुरोध है कि उक्त कार्यक्रम को सफल बनाने में स, बनाने की कृपा करें, ठीक है। और जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ये नोटिस है, तो इसमें कुछ भी वैसा हरकत नहीं करना है जिससे जो प्रशासन को लाठीचार्ज ये वो करना पड़े, तो शांतिपूर्ण प्रदर्शन करना है। और आपकी क्या राय है ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताएंगे, ओके। और क्लासेस भी हम लोग जल्दी से स्टार्ट करने ही वाले हैं, आज एक क्लास अपलोड कर दूंगी तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है।